नमस्ते दोस्तों, रूब रूब में आपका फिर से स्वागत है आज हम लीना जी के साथ बैठे में और लीना जी से बात करेंगे शब्द तीन पत्ती जैसे फिल्मों का निर्देशन कर चुकी लीना जी अभी फिलाल अपने फिल्म पाश्ट को लेकर के चर्चा में पाश्ट, तिशनगी, प्यास ये एक ऐसी प्यास है, एक ऐसी तिशनगी है जो पित्र सत्ता को सीधे-सीधे चुनोती देती है जी हाँ, औरतों पर बनीवी फिल्म पाश्ट, ना सिर्फ धेर सारे अवाड अपने नाम कर चुकी है, बलकि भारत में ये चर्चा का विशय बन गई है लीना जी, आपका इस कारक्रम में सौगत है, लहर आपका भी सौगत है सबसे पहले तो आप दोनों को बहुत-बहुत बधाई और बहुत शुक्कामना है एक ऐसी फिल्म बनाने के लिए जिसकी वास्तों में सिनेमा जगत में ज़रूरत थी मैं सबसे पहले तो आप मुझे ये बताईए कि कैसे इस फिल्म को बनाने का खयाल कैसे आया इतने क्योंकि भारत में बहुत सारी फिल्में और भी बन चुकी है लेकिन इस लेबल पर अभी तक नहीं बनी है कि इतने ग्रॉसरूट लेबल से कैसे खयाल लाया तो ये शुरुआत हुई तनिष्ठा के साथ में बात करें थी हमने का कुछ साथ में करते हैं मैं लेककू निर्देशक हूँ मेरे हाजबन कैमरमन है तो हमने का हम घर के अंदर ही कुछ बना लेते हैं एक अच्छा सा कॉंसेप सोचते हैं तो बातचीत करते करते तनिष्ठा में को कुछ कुछ कॉंसेशन बताने लग गए जो उसकी एक गाउं में जब वो रोड मूवी शूट कर रही थी और तो ये कॉंसेशन स्पेशली सेक्स के वारे में जो थी मेर को लगा ये कितनी ऑनस्ट है और कितनी रियल है हम जो सोचते हैं प्रोग्रेसिव हम शेहरों में रहते हैं हम भी इतनी बात नहीं कर पाते हैं सेक्स के बार में तो शुरूआत इस बात से हुई कि हम लोग सेक्स इंद विलेज बनाते हैं जहां पर हम कुछ सच्चाईयां भाहर निकाल के लाए ये ना यूमरिस हुए फिर कि मैं गाउं से यहां आई बंबे लिखना शिरू किया रिको लगा मैं उनकी कहानी नहीं बना रही हु मैं अपनी कहानी बना रही हुए न क्योंकि यही चीजें यहां पर भी हो रही है तो उससे मेरे को और लगा कि यह तो बननी चाहिए और फिर मैंने जब पहली ड्राफ्ट खतम की मैंने अपने दोस्तों को भेजा बिद्विशों में बहुत सारे देशों में और उन्होंने भी मतलब react as a script किया नहीं इसको ऐसा नहीं बोला कि वहां पर ड्रैग हो रही है यहा स्चानिया लिखे भेजे अरे मैं लज्यो को यहां पर जानती हूं न्यॉयॉक में मतलब थोड़ी डिफरेन नहीं कर कानी जानती हुई यहां बins質 और यहां जानती हूं तो मिरको लगा और यह region में हम सेट करें क्योंकि इसकी जो आइरनी है कि एक ऐसा गाओ जाए एडुकेशन नहीं है इन्फोमेशन नहीं है वही कहानिया सबसे प्रोग्रेसिव सुसाइटीज में भी हो रही है तो हमको हमेशा लगा था ना कि एडुकेशन आकर सबसफाई कर देगा हम अभी तक बोलते हैं उस पर ध्यान देना पड़ेगा तो चेंज दाट फ्रम पेरेंटिंग जब से बच्चा पैदा होता है तब से वह बिलीव सिस्टम उसमें डाले जाते हैं और वह एडुकेशन से नहीं मिटते हैं तो एडुकेशन यह सब उपर की सफाई है जो अंदर से हम लोग डिवै अधाद और उन सीन्स को देखने पे लगता है कि बहुत सारी चीजें हैं जो अलग-अलग राज्यों को भी रिप्रेजेंट करती है जैसे उत्रपदेश हो गया हर्याड़ा हो गया जैसे वह एक सीन है जब वो कहती है कि मा मुझे मत भेजो मेरा ससूर मेरे साथ बत्तिमी ज कि ढरता है, मेरा देवर हांत मारता है और मुझब केहती है कि मुझे मैं बच्चा गरवा चुकी हो मुझे नहीं पता ये बच्चा किस का सहे है लगन बसे पति का घर ही छोडी का असली घर होता से देख थ होते हुए से अब दाम का मान हखी ले अर वापस जलिजा है एक पूर्षिनागरीया अज़ लिए फिमेल एक्टिविस्ट जब मैं अर्याडा में काम कर रही थी तो मुझे इसी बहुत सारी इस्टोरियां देखने कुम ईती। तो क्या यह इस्टोरी यह हो रहे हैं पूरे देश में हो रहे हैं और क्या है इसलिए क्योंकि में को वह बारन लैंड चाहिए था इसलिए कच और राजस्तानी दो मेरे पास ऑप्शन थे और मैं चाहती थी कि लैंग्वेज में हिंदी ना रखे कुछ में उसमें फ्लेवर दो तो हमने उसमें कच्छी मिला कि एक नई लैंग्वेज क्रियेट की फिर मैंने का एक बिजली का चाहरेक्टर है उसको के पंजाओी एक्सेन दिया क्यम्कि नहीं पथे जादेश हुत दिया है कि वेह चुमिश्य बें लग बिदिदॉए को ऐसें को लगने लगैं कि wanna give you Okeung इसलिए मैंने कोशिछ की कि कि सिक्षानी का ना में लों कपड़े भी मिक्स कर्के सब चीजे मिक्स की हैं क्योंकि मेरे को नहीं चाहती थी कि फिल्म बनने के बाद एक जाती बुलेगी अरे हमारे यह ऐसा नहीं होता है मैंने कस्टम्स भी मिक्स की हैं काफी जाती हो कि जैसे जो डाउरी का है जो पूरे इंडिया में वो हमने उल्टाया है फिल्म तो इसलिए हम कभी यह नहीं चाहते थे पर फिर भी देखो हमारा देश ऐसा है कि उस बात पर आके बाद अटक गई है कि आरे यह हमारी हमारे आपने हमारे समाज को पुरी तरह दिखा है क्योंकि आपने हमारा कॉस्ट्यूम पहन लिए तो अभी हाली में यह खबरे प्रकाश्रित हुए थे और काफी लोग इस बात की चर्चा भी कर रहे थे कि आपको जान से मारने की धंके दी जा रही है तो ऐसी धंकियों से कितना डर लगता है मील कुल लगता है यह भी पंच आयात है जो पिचेर में दिखाए गई है न कि आपकी हिम्मत किसे हुए बंत करो इसको तो यह लोग जो फोन भी कर्रेज Allah रहे हैं और बंत करने के कोशिश करे है देखते हैं किया होता है क्या है कि Felix कि गुजुन्द कोर्ट वो अपनी माँ के पैसे चुराता है और आपके साथ समझती है रानी का जो करेक्टर वो समझती है कि पैसे आपने चुराए है तो वो एक इनोसन सा सवाल आप उससे पूछती है कि जान की पूछती है कि पैसे तुम ने चुराए ना तो वो जो सीन है उसमें जो बसारओ लिए पार छारेशन का है वह क्यासा एक्सपिरिंस था किया कभी आ इस तरह का महल कभी आफने देखा फिल कहा और सीन को करने के बाद यब क्या हूं थेखिव पी आत्ड पशेल करो नेарए? लेकिन वह scene, first of all, तो हापे रिदी ने बहुत अच्छे से उसने पुरा ध्यान रखा कि मुझे ना लगे जिए अच्छे में गेम की तरह करेंगे हाँ, वो हाविकुल की अब ऐसे यह दो बच्चे थे जिनको लगा कि हम stunts कर रहे हैं तो रिदी ने का मैं ते को इधर पटकूँगा तो इधर ऐसे कर ले ना फिर ऐसे उठ जाना और ऐसे तो हमने एक गेम की तो एक बार उसकी हम जो जब प्राक्टिस कर रहे थे क्योंकि एक्स्परेशन प्रॉपरली नहीं आ रहे था तो आप तो हम कि तु मार दे मुझे एक मार दे हो जाएगा तो प्राक्टिस के टाम पे एक बार लग गया तो मैंने का ऐसे रियल में वह इतनी बार प्राक्टिस हो गया था कि वह बिना उसके करें हो गया था इट हो गया था खीज जस समय दो सो गया था दोनों बहुत बहुत अच्छे दोस्ते दोनों बहुत अच्छे गान गाते थे क्योंकि जशूच करने से पहले में वह को भी एक ऐक डाउट था कि जन लोगों ने यह सरक्म्स्रांसे देखे नहीं है कभी-कभी एक फिल्म शूट इतना रियल हो जाता है आपके लिए कि यू कैरी एज इन एक्स्पिरिंस तो मैं नहीं चाहती थी और उसी दौरान जब मैं जानकी की कास्टिंग कर रही थी मैं एक ऐसी लड़की से मिली जिस पे इतना बुरासर पड़ा है एक ऐसा रोल करके कि उसकी स्पीच में स्टैमर आ गया है तो उसके बाद तो मेरे को और डर लग गया था बट लुकिली क्या हुआ मेरे को दो बहुत एक्स्ट्रीम लोग मिले लेहर जो बहुत ही इनुसेंट ह है बहुत ही जॉइफुल है और रिद्धी जो इतना पड़ चुका है शायद वो शायद तीस साल के लोग भी नहीं पड़े होगा ठीक है उसके फॉर्स्ट कॉन्सेशन जो मैंने रिद्धी के साथ किया स्काइप पर में को याद है मैंने हैटफोन पहने हुए ते मेरे अधी को एक टूल बना के I use them both like in a way that की इनको लगे की गेम चल रहे है और I think Leher ने जब फिल्म दो साल बात देखी लंडन में finally is when usko real you should talk about that yeah actually जब वो देखी थी तो it was completely different क्योंकि जब करी थी तब मुझे पूरा पता भी नहीं था कि movie exactly पूरी है क्या Leaving Janki and थोड़ा बहुत about Rani and Gulab तो जब देखी तो it was totally something else only and but I think उस ताम पे या इतना था कि I could understand उस तेम पे जब 14 में जब मैंने करा था that time I'm pretty sure नहीं समझ में आया लेकिन when I watch the movie तो या आपकी इससे पहले जो फिल्में आ चुकी है शब्द, तीन पत्ति और अपाश्ट ये तीनों बिल्कुल अलग-अलग based movie है और अगर तीनों को ही देखा जाए तो वो business के purpose की movie नहीं है वो एक संदेश देने वाली movie है और society को एक रास्ता दिखाती है कि हम कैसे क्या करते हैं आपको क्या लगता है कि आप आगे भी इस तरह की इस तरह की यही फिल्में बनाएंगी या commercial फिल्मों की तरफ भी रुखाप का रहेगा अब तक बना ली है तो अब तो कोई मतलब मोड़नी की जरूरती नहीं है क्योंकि मैं मैं जिस तरही का मेरा दिमाग है मैं वही कर सकती हूं तो शब्द और तीन पती के साथ भी जब मैं पहली बा या बुरी बात मानो की ऐसे लोग उससे जुड़ गए उनको भी बहुत अलग लगी यह कानी तो फिर तीन पती के साथ भी मैंने वही किया जब तो जब शब्दा ही तो सबने उसको मार पीट के एकदम साइट कर दिया जब तक तीन पती आ रही थी तो जितने जरूर्लिस आ अग्लियम फिल्म बट किसी क्रिटिक ने उसको अग्लियम तो नहीं किया थो तो पर एनीवे उनको लगता है कि क्रिटिक लिए ले तो बहुत बढ़िया तो जैसा मैं जानती हूं मैं वैसा ही कर सकती हूं और पास्ट भी मैं अपनी एक ओडियंस जोडना चाहती थी वहां उस उस नीट से पाच्ट आई क्योंकि अबिसली मैं जो अलग कहना चाहरी थी और उसको एक बहुती कमेर्शल उसमें कहना चाहरी थी कहीं ना कहीं उसमें शायद मिस्माच सा हर चीज की अपनी जगह होती है और इंडिया में प्रॉब्लम किया है हमारे जो एक्टर उनकी ज चाहरी जादा है तो अगर वो कुछ गड़वड चाहरी प्ले कर जाती है कि अरे आप ऐसा कैसे कर सकते हैं यह बूल जाते कि वह चाहरी कर रहे हैं तो अगर पूरा सिस्टम ऐसा है तो उसमें आप टांग अड़ा हो तो इससे अच्छा अपनी एक आवास जोंड़ो तो पा जानकी को लेहाने का क्योंकि फिल्म कही न कहीं पूरी होती है यह चार ओरते जो जिंदगी बुंती है वो परत दर परत ऑरतों के जिंदगी को खोलती भी है सबहालती भी है और एक फैला भी देती है तो वो कैसे सूझा आपको? जानकी का कारेक्टर आया क्योंकि आक्चुली जो कारेक्टर तनिष्ठा जिस पे मतलब जहां से बॉन हुई थी रानी का कारेक्टर वो आक्चुली एक विडो थी जो तो हमने जब उनसे बात की वो 35 साल की होंगी और वो ऐसे जैसे बात करी थी जैसे वो बुड़ापा आ गया है उनके बेटों की शादी हो गई है और उनका जो मेडल है जिस पे वो जिंदगी जी रही है कि यही है कि समाज बोलता है वाह रानी बेहन आपने क्या सैक्रिफाइस करके वो एक्जामबल बन चुके बाकी गाओं के लिए बाकी अपने बेटियों को बोलते देखो रानी बेहन ने कितना सैक्रिफाइस किया तो क्या है कही ना कहीं आप बिलीव करने लगते तो रानी वो बन गई है model for the perfect कि ऐसी औरत को होना चाहिए अपने बारे में मत सोचो पहले पती के बारे में फिर बेटे के बारे में और फिर that is your life तो उसके through also मैं again बच्पन से देखती हा रही हूं कि औरते औरतों को ऐसे क्यों treat करती है जो as a daughter-in-law suffer कर चुकी वो mother-in-law बन के वही औरत क्यों बन जाती है बिलकुल और सिर्फ mother-in-law, daughter-in-law में ने अपने conversation में अपनी साथ से कहती भी तो है कहती है आपने कहलवाया है तो क्या है कि not only mother-in-law, daughter-in-law I think somewhere women punish other women for the lives that they had तो कही ना कही हम भी उसको propagate करते हैं और उसको किसी अलग-अलग तरीकों से मैंने बहुत बहुत सुना है कभी-कभी ओरतों को बोलते हुए कि मर्द बॉस बुरा हो तो ठीक है पर ओरत बॉस अगर बुरी हो तो वह मतलब मर्द से भी भयानक है तो शायद यह इसलिए क्योंकि हम एक दुशे की साइकी को समझ सकते है तो हम जहां चोट पहुंचा सकते हैं वहाँ पर शायद एक मर्द ना समझ पहे पर यह क्यों होता है यह अगेन हम में कंडिशनिंग पहला दी कि औरत औरत की दोस नहीं बन सकती है सो, I wanted to challenge all those things because I think my life's the most big strength I think the most important strength in my life on my life's the best strength in my life जाहे तो माह हो यहां हो एक और मेरे दोस्तों And I have never felt negatively towards them I have never felt negatively towards them that the more I wanna trust you I don't have to say it So, why is that? That is a very deep-rooted understanding है और तो for that cycle I brought in janki और जानके कि थू बहुत सारी चीज़े question करनी थी firstly again education कि आपका decision ले लिया जाता है at a age where आप लायक ही नहीं हो decision लेने की चोटे बाल which is symbolic of lot of things yes you know how are you judged on the exterior of so many things और बाल में क्या value है वो बढ़ जाते है पुरा bio data है कि ऐसा ऐसा होना चाहिए पर वो similar bio data मर्दों का नहीं है बर्मरदों क्या bio data है कि कहां काम करता है कि इतने पैसे कमाता है to what is this valuation or he am क्यों accept करें आज की date में तो इसी इसी लिए innocence के through or jan ki बहुत ही innocent character है बहुत ही तो at that age imagine कि मैं बाल काट लेगी तो शादी रुख जाएगी it's such a beautiful innocent and very very hurtful thing actually तो मैंने इसको कास्ट करने से पेले भी मैंने यही चैलेंज रखी ती मैंने का जो लड़की अपने बाल काट पाएगी कि जिसमें हिम्मत है कि अपने बाल कार्ट लेगी मैं उसको कार्ट करूंगי Parch बनाने के लिए आपको बढाई पार्श अमें दिखाने के लिए आपOWार मैं चाहूंगी कि जितने भी लोग हैं जो सच में सिने आको समझना चाहते हैं और के इस्थिति और यह देखना चाहते हैं कि हमारे देश में पेट्रियोट की कैसे काम करती है और उसे खत्म करने की कितनी जरूरत है तो एक बार सिनेवा खरो तक जाएं और पार जरूर देखें कैसी तिसनगी कैसी प्यास है यह आपको फिल्म देखने के बाद समझ में आ जाएगी